एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल Be English Tanker में। गाइस, आज जो स्टोरी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उसकी हम करने वाले हैं Hindi to English translation. Word to word English में यहाँ पर लिखती जाऊंगी और ग्रामेटिकली स्ट्रक्चर को भी हाथ के हाथ समझाती रहूंगी। ठीक है, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें ताकि ऐसी ही यूजफुल वीडियो आप तक पहुंचती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बार की बात है, यूनानी राजा मिडास था। ठीक है, एक बार की बात है, once upon a time there was a Greek king. यूनानी राजा मिडास था। There was a Greek king Midas. ठीक है, देयर क्या है? इंट्रोडक्टरी there है, मीन्स एक चेयर थी, there was a chair, इस तरह से। मीन्स जैसे कोई भी चीज को बताने के लिए कि एक ये था, एक वो था, चार लड़के थे, there were two two four boys, इस तरह से। ठीक है ना। वॉज लगा है क्योंकि ये सिंपल सेंटेंस है, इसमें कोई भी एक्शन नहीं है, मीन्स इसीलिए इसमें हमने वर्ब की फॉर्म नहीं लगाई। यूनानी राजा मिडास था, there was a Greek king Midas. वह बहुत अमीर था। अब इसमें भी कोई एक्शन नहीं है, सिंपल सेंटेंस है, तो कैसे बनेगा? He was, ही लगाया और उसके साथ हमने क्या लगाया? वॉज। He, she, it या फिर किसी नेम के साथ हम लगाते हैं was. I, we, you, they के साथ हम क्या लगाते हैं? वर। आई के साथ भी वॉज आता है, ठीक है ना। He was very rich, वो क्या था? अमीर था। एंड उसके पास बहुत सारा सोना था, उसके पास बहुत सारा सोना था। यहाँ इसमें भी कोई एक्शन है कि किसी ने कोई काम किया हो? ठीक है, नहीं है ना कोई भी एक्शन, ना इसमें एक्शन था, ना इसमें एक्शन है, ना इसमें एक्शन है। तो मीन्स किसी में भी जब एक्शन नहीं होता तो हम वर्ब की फॉर्म नहीं लगाते। तो इसमें हम क्या लगाएंगे? देखिए, कोई भी चीज पास होने के लिए अगर हम प्रेजेंट में हमारे पास कोई चीज है तो हम हैज या हैव लगाते हैं, जैसे I have a bag, ठीक है, she has a gold, इस तरह से। लेकिन जब पास्ट में जो समय बीत चुका है उसके लिए अगर हमारे पास कोई चीज थी तो हम क्या लगाएंगे? हैड। ठीक है, and had a lot of gold. आया समझ में? ठीक है, he was very rich and had a lot of gold. Had means उसके पास था बहुत सारा सोना। आगे बढ़ते हैं।
उसकी एक बेटी थी, ठीक है, उसकी एक बेटी थी। किसकी? उसकी मीन्स क्या है? राजा की। ही, अब इसके पास भी क्या है? थी। He had a daughter, ठीक है, he had a daughter. ये हैड का क्या है? सिंपल सेंटेंस है जिसमें हमने सिर्फ हैड लगाया क्योंकि होने को दर्शाना है कि पास्ट में कोई चीज थी। He had a daughter, उसकी एक बेटी थी। अगर मैं हैड के साथ थर्ड फॉर्म को जोड़ दूं वर्ब की तो ये बन जाएगा पास्ट परफेक्ट, ठीक है, जिसकी पहचान क्या होती है? चुका था, चुके थे, ऐसी वाली। लेकिन ये क्या है? सिंपल सेंटेंस है। He had a daughter, उसकी एक बेटी थी जिसे वह बहुत प्यार करता था। हुम, हुम मीन्स जिसे, ही लव्ड, सेकेंड फॉर्म लगी, पास्ट इंडेफिनिट है, करता था, ता था, ते थे। He loved very much, ठीक है, whom he loved very much, जिसे वह बहुत प्यार करता था। एक दिन मिदास को एक फरिश्ता मिला जिसे मदद की जरूरत थी, ठीक है। एक दिन मिदास को एक फरिश्ता मिला जिसे मदद की जरूरत थी। वन डे मिदास जो राजा था, मेट मिला, सेकेंड फॉर्म पास्ट इंडेफिनिट है ना, मेट, मीट, मेट, मेट, तो मीट की सेकेंड फॉर्म है मेट। फरिश्ता मिला एन एंजल, ठीक है, मिदास मेट एन एंजल, फरिश्ते से मिला, who needed help, जिससे किसकी जरूरत थी? सहायता की, ठीक है। One day Midas met an angel who needed help, जिसे सहायता की जरूरत थी। आगे देखते हैं, उसने उसकी मदद की और बदले में वह एक इच्छा देने को तैयार हो गई, ठीक है। राजा ने एंजल की मदद की जिससे वो बदले में उसकी जो इच्छा थी वो पूरी करने के लिए वो मान गई, ठीक है ना। He helped her, he helped her, उसने मदद की, यहां तक का आ ए ई का सेंस आ रहा है, पास्ट इंडेफिनिट है। उसने मदद की, ही सब्जेक्ट है, वर्ब की सेकंड फॉर्म ऑब्जेक्ट। उसने उसकी मदद की और बदले में वह एक इच्छा देने को तैयार हो गई, ठीक है। एंड इन रिटर्न, बदले में, in return she agreed, second form past indefinite means मान गई, टू ग्रांट एक इच्छा, ठीक है, ग्रांट हिम अ विश, उसकी जो इच्छा थी वो उसने मीन्स पूरी करने के लिए वो मान गई। इन रिटर्न, बदले में, she agreed to grant him a wish, means इच्छा पूरी करने के लिए, देने के लिए तैयार हो गई। मिदास की इच्छा थी कि वो जिस चीज को छुए वो सोना बन जाए, ठीक है, उसकी इच्छा थी, past indefinite. Midas wished that, उसकी इच्छा थी कि एवरीथिंग, सारी चीजें, ही टच्ड, छुए, ठीक है, वुड टर्न इनटू गोल्ड, ठीक है। उसकी क्या इच्छा थी, मीन्स इमेजिन कर रहा है वो कि जो वो छुए, जिस भी चीज को वो छुए वो किस में बदल जाए, गोल्ड में बदल जाए। जब हम इमेजिन करते हैं तो हम वुड का यूज करते हैं। He touched would turn into gold. उसकी इच्छा पूरी कर दी गई थी, कर दी गई, किसने की ये नहीं दिखाया गया यहाँ पर, है ना। उसकी इच्छा पूरी कर दी गई, लेकिन इस लाइन में किसने इच्छा पूरी की वो नहीं दिखाया, तो मीन्स ये पैसिव है, सिंपल पास्ट का पैसिव है। His wish was granted, was के साथ क्या लगा, थर्ड फॉर्म। जब भी वॉज के साथ थर्ड फॉर्म हो तो वो क्या होता है, सिंपल पास्ट का पैसिव होता है। उसकी जो इच्छा थी वो पूरी कर दी गई, वॉज ग्रांटेड, that's it. अपने घर के रास्ते में उसने चट्टानों और पौधों को छुआ और वे सोने में बदल गए। ऑन his way, अपने रास्ते में, किसके, होम, घर के रास्ते में, ही टच्ड, उसने छुआ, he touched, second form, rocks, पत्थरों को, एंड प्लांट्स, पौधों को, and they turned into gold, वे सोने में बदल गए। They turned into gold, सोने में बदल गए, ठीक है ना, पास्ट इंडेफिनिट है। आगे देखते हैं। जैसे ही वो घर पहुंचा, जैसे ही, एज सुन एज, ठीक है, एज सुन एज घर पहुंचा, पास्ट इंडेफिनिट है। ही रीच्ड, सेकंड फॉर्म आएगी, यहां से पता लगता है कि टेंस कौन सा है, पास्ट इंडेफिनिट का। रीच्ड होम, ठीक है, उत्साह में उसने अपनी बेटी को गले से लगा लिया, उत्साह में। ही एम्ब्रेस्ड, एम्ब्रेस्ड मीन्स गले लगाना, लगा लिया। His daughter His daughter, ठीक है, इन एक्साइटमेंट, इन एक्साइटमेंट, उत्साह में उसने अपनी बेटी को गले लगा लिया। ही एम्ब्रेस्ड, गले लगाया, एक्शन है गले लगाने का। किसको लगाया? अपनी बेटी को, his daughter. किसमें लगाया? इन एक्साइटमेंट, बहुत उत्साह में, ठीक है ना। जो सोने में बदल गई थी। Who had turned into gold. ये देखिए, जो सोने में बदल चुकी थी या फिर बदल गई थी, ठीक है ना। आ था, ई थी, ए थे, past indefinite, sorry past perfect है ना, जिसमें हम क्या लगाते हैं, हैड के साथ वर्ब की third form. Who had turned, turn means बदलना, बदल चुकी थी, इनटू गोल्ड, ठीक है ना। मिडास तबाह हो गया था, ठीक है, मिडास तबाह हो गया था मीन्स किसने तबाह किया ये नहीं दिखाया गया। मिडास वॉज, ये भी पैसिव है, डिवास्टेटेड, डिवास्टेटेड, ठीक है, मीन्स तबाह हो गया था, शैटर्ड हो गया था बहुत ही ज्यादा। एंड उसने अपना सबक सीख लिया था। आ था, ई थी, ए थे, चुका था, ये भी क्या है, पास्ट परफेक्ट है। And had learned his lesson, ठीक है, उसने अपना जो सबक था, लेसन था, वो सीख लिया था। क्लियर है। अपना पाठ सीखने के बाद मिदास ने देवदूत से उसकी इच्छा को दूर करने के लिए कहा, ठीक है। After learning his lesson, अपना जो सबक था वो सीखने के बाद, after learning his lesson, Midas asked, किसको कहता है, किसको, एंजल को, the angel to take away, take away means वापस ले ले, टेक अवे वापस ले ले, his wish, ठीक है, उसकी इच्छा को वापस लेने के लिए उसने उसको कहा, ठीक है। आस्क्ड कहा, ई का सेंस आ रहा है, पास्ट इंडेफिनिट है। शिक्षा क्या मिलती है इस कहानी से? लालच आपके लिए अच्छा नहीं है। ग्रीड, लालच, greed is not good for you. उसने लालच किया, उसने जो इच्छा मांगी वो कैसी थी कि मैं जिस भी चीज को छूं वो क्या हो जाए, सोने की हो जाए। और उसी उत्साह में उसने अपनी बेटी को छू दिया तो वो भी क्या हो गई, सोने की। सुखी और पूर्ण जीवन जीने के लिए संतुष्ट रहें। सुखी मीन्स <clears throat> संतुष्ट रहें। बी कंटेंट, बी कंटेंट, ठीक है, to live a happy and fulfilled life, ठीक है। बी कंटेंट, कंटेंट मीन संतुष्ट रहें। बी कंटेंट टू लिव, जीने के लिए, a happy and fulfilled life, सुखी और पूर्ण जीवन जीने के लिए संतुष्ट रहें। मीन्स हम कहते हैं हमारे पास ये नहीं है, वो नहीं है, ठीक है, लेकिन राजा के पास तो सब कुछ था, उसकी एक इच्छा ने उससे सब कुछ छीन लिया। मीन्स बच्चे ही सब कुछ होता है, है ना, मूल से ब्याज प्यारा होता है, तो उसने अपने बच्चे को ही तबाह कर दिया। देखा जाए तो सोने का बन गया, अब कोई फायदा नहीं रहा उसके पैसों का। तो I hope ये स्टोरी अच्छी लगी और गाइस बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। God bless you.